पॉस्ट वितीजम हिंदी चानल प्रेक्षकों को स्वागत प्रमुक नास्तिको द्यमने तासरी गौराजी से लिक्की हुई गांदी नास्तिक समवाद पुस्टक से अने कमशों को जान रहे हैं न हम आज इसी पुस्टक से गांदी जी और गौराजी के बीच हुई अस्पृशिता निवारन के कारक्रमों के बारे में बादचीत को जानेंगे गौराजी हमें कह रहे है कि 1946 के अंत में मैं दिल्ली में था अकिल भारती कांग्रेस कमटी के दफ्तर में कांग्रेस की संगटन शाका के कारिकर्ता की हैसेत में मैं काम कर रहा था मुझे बंगी कालनी की जहा हरिजन मंदर गांदी जी उस समय टहरे हुए थे जाने का मौका आता रहता था इस सिल्सले में उनसे कभी-कभी नास्तिकवादी दुर्ष्टी को लेकर बाचित हो जाती थी एक दिन उन्होंने मुझसे अस्पृषता निवारन का मेरा कारक्रम पूचा गौरा जी ने जवाब दिया नीमित रूप से जात पांत के बेद के पिना सामदाईक भोजन का आंदोलन उसी तरह जनव्यापी फैमाने पर होना चाहिए जिस तरह सन 1920 में विलाईती कपडों की हो लिया जाती थी गांधी जी ने जवाब दिया क्या केवल सामदाईक भोजन के आयोजनम से हम लोगों की बावना को जगा सकेंगे गौरा जी ने जवाब दिया उसके बाद अंतरजाती विवाख अंतरिम सरकर में अब कांगरिसी और राश्री वृत्ती वाले लोग है अधा उसकी व्यवस्ता हो सकती है की हर अंतरजाती विवाख की गोशना सरकारी पत्रक के जरिये की जाई सरकार अंतरजाती विवाख करने वालों को 500 रुपिया बेंट दे इसके सिवा ऐसे विवाख की संतान को तीसरे बालक तक प्रती बालक दो वर्ष तक 50 रुपिये थ्रैमासिक मदद दी जाई गांधी जी ने पूचा, तुम आर्दिक मदद क्यों चाते हो? सरकारी प्रसिद्धी काफी नहीं होगी? गौरा जी ने जवाब दिया. जब तक आज का आदिक ढांचा बरकार है, ऐसा दबाव एक वास्तविक कटनाई है. इसलिए कानून और सरकार की विग्नप्ती की प्रसिद्धी तो दंपती को सामाजिक हैरानी से बचाएगी. और यहाँ आदिक मदद उन्हें आदिक संकट के डर से मुक्त करेगी. सरकार को यह नीती संबाव तहा 5-10 वर्ष से ज्यादा नहीं चलानी पड़ेगी. इतने समय में एसी आशा कर सकते है कि यहाँ आंदोलन जट पकड़ जाएगी. इसके जवाब में गांधी जी ने क्या कहा? हम अगले एपसोड में जानेंगे. दन्यवाद. झालेंगे.